दोस्तों, हमारे चैनल MediShadow में आपका स्वागत है।
हेलो दोस्तों, आज हम जानेंगे संतरा क्यों ज़रूरी है हमारी सेहत के लिए और संतरा खाने का सही समय क्या होता है। एक दिन में कितने संतरे खाना चाहिए, साथ ही ये भी जानेंगे कौन सी ऐसी बड़ी बीमारी है जिसे संतरा खाने से होने की संभावना बहुत कम हो जाती है। तो चलिए दोस्तों, वीडियो को शुरू करते हैं। अगर आप इस चैनल पर नए हैं तो चैनल को सब्सक्राइब और वीडियो को लाइक करना ना भूलें। संतरा ऐसा फल है जो बेहद रसीला और खट्टा होता है। संतरे में विटामिन सी, फाइबर, कैल्शियम और पोटेशियम के साथ साथ और भी बहुत से पोषक तत्व पाए जाते हैं। संतरे के स्वास्थ्य लाभ अधिक होते हैं। संतरे का साइंटिफिक नेम साइट्रस साइनेसिस है। कई अलग अलग तरीकों से इसका सेवन किया जाता है। संतरे को नाश्ते के रूप में, जूस के रूप में या खाने के बाद या पहले भी लिया जा सकता है। संतरा खाने का फायदा नंबर वन, संतरे में विटामिन सी भरपूर मात्रा में होता है, जो शरीर के इम्यून सिस्टम के लिए बेहद अच्छा होता है और बीमारियों से लड़ने में मदद करता है। नंबर टू, संतरे में फाइबर अधिक होता है, जो पाचन शक्ति को बढ़ाता है। संतरे में फाइबर ब्लड में बढ़े हुए कोलेस्ट्रॉल को कम करने में मदद करता है। नंबर थ्री, संतरा हड्डियों के लिए बहुत फायदेमंद होता है। ऐसा इसलिए क्योंकि इसमें कैल्शियम की मात्रा अधिक होती है, जो हड्डियों के साथ दांतों की सेहत के लिए भी फायदेमंद होता है। नंबर फोर, संतरे में एंटीऑक्सीडेंट भरपूर मात्रा में होता है, जो चेहरे की झुर्रियों को कम करने में सहायक होता है और ऐसे सेल्स को नष्ट करता है जो समय से पहले बुढ़ापे के लिए जिम्मेदार होते हैं। नंबर फाइव, संतरे में पाए जाने वाला पोटेशियम शरीर में बढ़े हुए सोडियम को कम करता है और हाई ब्लड प्रेशर को नॉर्मल करने की शक्ति रखता है। नंबर सिक्स, संतरा फोलेट का एक अच्छा स्रोत है जो प्रेग्नेंट महिलाओं के लिए फायदेमंद होता है, बच्चे के नर्वस सिस्टम को बेहतर करता है। अब जानेंगे दोस्तों संतरा खाने का सही समय। संतरा खाने के लिए दिन का सबसे अच्छा समय सुबह या शाम होता है। इस टाइम आपका पेट खाली होता है और फल के न्यूट्रिशन पूरे मिलते हैं शरीर को। दोस्तों ये भी जान लेते हैं एक दिन में कितने संतरे खाना चाहिए। ऐसा माना जाता है एक दिन में ज़्यादा से ज़्यादा दो संतरे ही खाना चाहिए। यदि आप हर दिन बहुत अधिक संतरे खा रहे हैं तो आपको पेट की तकलीफों का सामना करना पड़ सकता है, डायरिया, सीने में जलन जैसी समस्याओं का। दोस्तों अगर आपके शरीर में विटामिन सी की कमी हो जाए तो उसकी वजह से स्कर्वी रोग होने की संभावना बढ़ जाती है। इस बीमारी में शरीर में थकान, बुखार, समय से पहले बालों का गिरना, मसूड़ों में ब्लीडिंग और शरीर पर लाल चकत्ते हो जाते हैं। संतरे के सीजन में अगर आप दिन में एक संतरा भी खा लेते हैं तो उससे आपके शरीर में विटामिन सी की कमी पूरी हो सकती है, जिससे स्कर्वी रोग होने की संभावना बहुत कम हो जाती है। वीडियो में यहाँ तक आने के लिए बहुत बहुत शुक्रिया। वीडियो में कुछ अच्छा लगा हो तो वीडियो को लाइक और शेयर करें और कमेंट में अपने सुझाव ज़रूर दें, जिससे आने वाली वीडियो को हम और बेहतर बनाएं।